कम गाइज हमारी ओलिन वन यूटूब चैनल सुबोट टेश में तो दोस्तो आज की यूडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अपने मूबाइल में 5G नेटवर्क स्पीड को चलाने के लिए कौन सी सेटिंग करें तो दोस्तो चलिए आज की यूडियो तो दोस्तो simply आपको क्या करना है अपने मूबाइल की सेटिंग ओपन कर लेने हैं है सेटिंग ओपन करने के बाद में आपको क्या करना है दोस्तो या जो आपका जो परसनल होसपोड दिख रहा है उस पे जाना है तो personal hotspot पे जाएंगे हम दोस्तो तो फिर यहाँ पे other sharing mode दिख रहा है उस पे जाने के बाद में आपको क्या करना है share phone network वाया bluetooth उसको जो button बंद है उसको चालू कर देना है फिर button चालू होने के बाद में फिर आपको जो button बंद कर देना है बंद करने के बाद में आपको दोस्तो बैग जाना है फिर यहाँ पे दोस्तो आपका जो number of connection एलो दिख रहा है उस पे जाना है उस पे जाने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है यहाँ जो connection 1 है उसको connection 8 कर देना है तो दोस्तों फिर आपको क्या करना है अपना जो data limit पर यूज है उस पे क्लिक कर लेना है उस पे क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना है दोस्तों यहां जो अनलिमेजर दिख रहा है उस पे क्लिक कर देना है उस पे क्लिक करने देने के बाद में आपको दोस्तों क्या करना है यहां जो आपका नीचे more setting option दिख रहा है more setting option पे click कर देना है तो फिर दोस्तों आपको more setting पे जाने के बाद में आपको yes or yes call जो यह है on उसको बन कर देना है यह tips follow करने के बाद में दोस्तों आपका जो 100% 5G आपके mobile में चलेगा तो दोस्तों ऐसे वीडियो के लिए मेरे चैनल को subscribe किजेगा और यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को like किजेगा